Hi everyone, this is Pawan Sharma. Market की एनालिसिस शुरू करने से पहले मार्केट के कुछ नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में अगर डिस्कस करेंगे तो उससे काफ़ी आइडिया हमें मिल जाएगा। पहले शुरू करते हैं नेगेटिव से। नेगेटिव सिर्फ ये है कि Nifty ने अपने लॉन्ग टर्म सपोर्ट के ऊपर आके क्लोज किया है। अगर ये सपोर्ट देखेंगे तो ये सपोर्ट हमारा that is coming around 19,250, इस लेवल पे आके क्लोज किया है और एक नया लोअर लो बनाया है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो कोई भी नेगेटिव पॉइंट Nifty के पास में नहीं है। लेकिन अब बात करते हैं पॉजिटिव पॉइंट्स की। पॉजिटिव पॉइंट्स में पहला पार्ट अगर बात करें वो है फेड की मीटिंग का आउटकम। जो फेड की मीटिंग थी उसके बाद में आ, हमारे जो डाउ जोन्स 30 वो अभी ऑलमोस्ट डीजे 30 ये 250 पॉइंट पॉजिटिव में क्लोज किया है उसने, which is a good part. Second बात करें जो है रिलायंस जियो फाइनेंशियल्स, उसने भी अब थोड़ा सा राइज करना शुरू कर दिया है। तो इससे क्या होगा, हैवी वेट जो हमारा रिलायंस है उसको भी थोड़ा सा पुश मिलेगा on the rising side. Third अगर बात करते हैं, थर्ड में ये है कि जो हमारे पास में अभी अदानी का जो रिपोर्ट आने वाला था उसमें उनको क्लीन चिट मिल गई है। तो सब देखें तो ये ज़्यादा हमारे पास में राइजिंग साइड के लिए सपोर्टिव डेटा है, और सिर्फ नेगेटिव साइड में सिर्फ ये है कि सपोर्ट और नया लो बनाया है जो I would say बहुत आराम से इग्नोर किया जा सकता है। तो उसी के बेसिस पे अब हमें क्या सोचना चाहिए, हमें थोड़ा सा मार्केट को राइजिंग साइड की तरफ ज़्यादा फोकस करना चाहिए। हाँ, सेल ऑन राइज वाला कॉन्सेप्ट अभी भी है, बट बीच बीच में डिप तो आएंगे ना, मतलब जो इसको आप कहते हैं बाउंस तो करेगा ना मार्केट, तो उस बाउंस बैक पे हमें अपने आप को प्रिपेयर रखना है कि हमारे पास कहाँ तक मार्केट जा सकता है और कहाँ पे हमारे पास में सेलिंग अपॉर्चुनिटी आएगी। और फ्रेंड, जो भी लेवल हम यहाँ डिस्कस करेंगे ये आपको समझाने के लिए बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं होगा। So if in case you are taking in a trade on these recommendations then you must consult with your financial advisors before taking those. दूसरा, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, तभी वीडियो में आगे बढ़िएगा। सिर्फ इतना करके आप हमारे चैनल को बहुत सपोर्ट करते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम का लिंक अवेलेबल है, तो आप लाइव टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। जो हमारा पेड सपोर्ट ग्रुप है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है along with other demat account, तो उनको भी आप यूज़ करते हैं। चलिए बात करते हैं, शुरू करते हैं एनालिसिस की। On the basis of these, और हम सो मान सकते हैं कि थोड़ा सा मार्केट गैप अप करेगा, तो गैप अप कहाँ तक जा सकता है वो चेक करते हैं। उसके लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ फिबोनाची रिट्रेसमेंट। तो पहले हम करते हैं ऑन डेली टाइम फ्रेम, तो डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से मुझे लग रहा है 19400 एक लेवल रहेगा जहां पर हमारे पास में थोड़ा सा I would say push मिल सकता है ऑन द सेलिंग साइड। तो यहां तक आराम से जा सकता है मार्केट, एक बार टच करेगा Nifty, उसके बाद थोड़ा सा सेल ऑन राइज बनेगा। ये अगर क्रॉस कर लेता है तो फिर तो अगला टारगेट काफी बड़ा है and that is coming around 19520। तो पहला पार्ट हम क्या करेंगे, पहला पार्ट हम देखेंगे, पहला टारगेट हमारा 19400 तक होना चाहिए, सेकंड टारगेट हमारा 19521 तक होना चाहिए। अब हम थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं रिट्रेसमेंट के बेसिस में on the basis of 30 minute. तो इसको पहले डिलीट करते हैं और 30 मिनट में हम क्या करेंगे, यहाँ से मैं प्लॉट करना चाह रहा हूँ, मैं देखना चाह रहा हूँ कि ये जो करंट राइज था ये हमारे लिए कहाँ से जो है हमें बाय बैक अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो हमारे पास पहली अपॉर्चुनिटी है जहां से हमारी बाय बनेगा, दैट इज 19300। यहां से पहला टारगेट आपका पड़ेगा 19365, 19400, 448 एंड 500। तो ये लेवल आपके पास में वन बाय वन चलेंगे। ये हर लेवल पे आपको क्या करना है, अपना स्टॉप लॉस प्रीवियस लेवल पे अपना शिफ्ट कर देना है। करंट क्लोजिंग कहां पर है, करंट क्लोजिंग इज अराउंड 19250 या 60 के आसपास है। वन डे टाइम फ्रेम चेक करते हैं तो, तो यहां अगर आप इसको पहले वन डे देख लेते हैं एक बार, वन डे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली 19265 है, ठीक है। तो 19265 तो हमारा पहला जो लेवल निकल के आ रहा है यहां पर बाय इनिशिएट होगा, that will be the buy. और इसके बाद में पहला टारगेट आपका रहना चाहिए 65 का, सेकंड टारगेट आपका रहेगा 400 का, थर्ड टारगेट 450। ये एक दिन में अचीव हो सकता है, हो सकता है दो दिन में अचीव हो, ये कोई गारंटी नहीं होती कि हम टारगेट ले रहे हैं 500 का तो कल ही 500 का पूरा पूरा रन लेकर जाएगा। It could be quite possible. जब बाइंग आती है तो आप भी जानते हैं कि स्टीप बाइंग आती है। लास्ट सेशन में एफ I I net seller रहे हैं, तो उस बात को ध्यान रखिएगा। और कमिंग वीक में एक्सपायरी है मंथली, तो मार्केट जितना ऊपर जाएगा उतना बढ़िया ऊपर से ड्रॉप करने लायक मार्केट को बनाया जाएगा ताकि ऊपर से छोड़ दिया जाए, इसको बिल्कुल मत भूलिएगा। और नीचे की तरफ I would say यही लेवल है जहां पर हमारा सपोर्ट अवेलेबल है और इसी के बेसिस पे आपका सेल भी बनेगा। अदरवाइज देखिए, मैं अब ये नहीं कह पाऊंगा कि हम फोर हंड्रेड या फोर फिफ्टी पे हम सेल करेंगे। इसको आप ऐसे समझिएगा, कोई भी लेवल अगर ऊपर जाता है और उसके ऊपर ऑप्शन चेन के बेसिस पे, ठीक है, for option chain you can go through this video, option chain के बेसिस पे अगर आपको लगे कि यहाँ पर रेसिस्टेंस ज़्यादा अवेलेबल है और वापस गिरना शुरू करे तो इनमें से कोई भी लेवल आपके लिए सेल ऑन राइज लेकर आएगा। It could be quite possible कि मार्केट आराम से फोर फोर्टी तक लिफ्ट कर जाए और वहां से सेल ऑन राइज आपको मिले। हो सकता है वो नाइनटीन फोर हंड्रेड से ही थोड़ा सा टर्न लेना शुरू कर दे। तो ये रहेगा हमारा कंप्लीट आउटलुक फॉर Nifty. बात करते हैं Banknifty के बारे में। जब से आरबीआई का मीट हुआ था, आरबीआई ने क्या किया था, because of their policies bank से जितनी भी लिक्विडिटी थी एक्स्ट्रा उसको सक आउट कर लिया था। तो आपने देखा होगा HDFC bank, Axis bank, ICICI bank कहीं ना कहीं लगातार फॉल ही कर रहे थे। तो एक दो दिन से उनमें थोड़ा सा बाउंस बैक हमें देखने को मिला है। रिसेंटली एक्सिस बैंक ने एक लाइफ टाइम हाई भी बनाया था, फिफ्टी टू वीक्स हाई। उसको देखते हुए हमें लग रहा है कि थोड़ा सा एचडीएफसी बैंक में भी एक पुश आ सकता है। तो इसका मतलब ये है कि बैंक जो है Nifty के साथ में Banknifty में भी थोड़ा सा राइज हमें देखने को मिल सकता है। तो पहले हम क्या करते हैं, चार्ट वाइज देखते हैं कि हमारे पास क्या स्कोप अवेलेबल है। तो चार्ट वाइज तो ऐसे स्कोप बनेगा। तो ये क्या है, फोर्टी फोर टू फिफ्टी से लेकर थ्री हंड्रेड के बीच में जहां भी आपको लगे कि Banknifty ने अपने आप को होल्ड कर लिया है फ्लैट ओपनिंग के बाद में, वहां से हमारा एक बढ़िया वाला बाय बनता है। और ये आराम से कहां तक जा सकता है, फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड से लेकर फोर्टी फोर सेवन हंड्रेड तक जा सकता है। अभी हम चार्ट वाइज देख रहे हैं। नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे ये वाला, तो यहां पर क्या बन रहा है, फोर्टी फोर वन फिफ्टी का आपके पास में सेल बन रहा है। ये पहला टारगेट तो आपका फोर्टी फोर थाउजेंड ही बनेगा। इसके बाद में तो आपके पास में फोर्टी फोर, फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड से लेके एट हंड्रेड का सेकंड टारगेट बनेगा। अगर मैं यहां पर रिट्रेसमेंट के बेसिस पे चेक करता हूं तो रिट्रेसमेंट के बेसिस पे भी थोड़ा बहुत लेवल सेम ही मिलेंगे हमें। तो उसको देखें तो देखिए यहां पर आपके पास में रिट्रेसमेंट लेवल के बेसिस पे आ, ये forty four two one nine three sixty, तो अभी हमने वो टू फिफ्टी वाला जो लेवल था वो सही है। उसके बाद में फोर्टी फोर फोर फिफ्टी का, फोर फिफ्टी का हमारा पहला टारगेट बनेगा और सिक्स हंड्रेड का हमारा सेकंड टारगेट बनेगा। नीचे की तरफ I would say forty four thousand ही हमारे पास में थोड़ा सा एक स्कोप है जहां तक नीचे जा सकता है, और वो जाएगा फोर्टी फोर वन फिफ्टी के सेल होने के बाद में। तो ऑलमोस्ट चार्ट और हमारा रिट्रेसमेंट दोनों बराबर ही बात कर रहे हैं। तो ये लेवल हमारे लिए काम करेंगे, I would say two seventy कर लीजिएगा, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत बीस पॉइंट का चल जाएगा। तो ये हमारा बाय के लिए बनेगा और ये हमारा सेल के लिए रहेगा Banknifty के अंदर। स्टॉक सिलेक्शन में हमारा पहला पिक रहेगा बजाज फिनसर्व। अब हम ये सोच रहे हैं कि मार्केट में थोड़ा सा राइज आएगा, तो उसके बेसिस पे हम पहले प्रायोरिटी रखेंगे बाई साइड पे, और उन स्टॉक्स को हमने पिक किया है जिसमें राइजिंग साइड के ज्यादा स्कोप हैं। यहां पर अगर आप नोटिस करेंगे तो ये कुछ आपको ऐसा देखने को मिल रहा है, ये It's a kind of double bottom और कहीं ना कहीं ये राउंडिंग बॉटम को भी सपोर्ट कर रहा है। हाई बना था 1509 का, तो 1510 के ऊपर हमारा एक अच्छा सा बाय बनता दिख रहा है और 1495 के नीचे हमारा सेल बनेगा। रीजन बीइंग 1500 उसके लिए अपने आप में एक सपोर्ट है। तो क्या होगा, एक बार 1500 ब्रेक किया, वापस गया और एक दो बार अप डाउन हुआ और सस्टेन नहीं कर पाया 15 को, तो 1495 के नीचे आपका बढ़िया सा सेल बनता है और 1510 के ऊपर एक अच्छी सी बाय हमें देखने को मिलेगी इन बजाज फिनसर्व। उसके बाद हमारे पास में सेंचुरी टेक्सटाइल। सेंचुरी टेक्सटाइल को देखेगा, मैं इसको अगर आपको ऐसे बनाता हूँ लाइन, ये चैनल बना रहा हूँ, तो आप नोटिस करें एक तो चैनल का ब्रेकआउट नज़दीक आ गया है ये वाला पार्ट, दूसरा हमारे लिए एक तो चैनल हो गया, दूसरा हमारे लिए ये जो आ, लास्ट जो दो कैंडल पैटर्न है ये है बुलिश हरामी, तो दोनों सपोर्ट कर रहे हैं और हल्का सा बस वॉल्यूम का मिसिंग है। तो इसको हम ऐसे मानेंगे कि ये अगर इस लाइन के ऊपर जाके होल्ड कर लेता है तो यहीं से बाय इनिशिएट होगा, एंड इन केस ये 998 को ब्रेक कर देता है तो वैसे भी 1000 का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट है, उसके नीचे हमारा अच्छा सा सेल बनेगा। बिकॉज सपोर्ट ब्रेक होने के बाद एक दो बार अगर रेसिस्टेंस ब्रेक करने की कोशिश किया नहीं हो पाया तो समझ जाइएगा नीचे की तरफ गिरेगा। तो इसीलिए हमने सेंचुरी टेक्सटाइल को पिक किया है। उसके बाद हमारे पास में अगला रहेगा एमजीएल। एमजीएल में हमने क्या किया है इसको भी देखिएगा, यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर रहे हैं वन सेकेंड चैनल, तो ये कुछ ऐसे है और ये कुछ ऐसे है। और देखिएगा इतनी बड़ी फॉल के बाद में दैट इज इलेवन, वन, इलेवन फोर्टी से लेकर 970 का लो बना है और उसके बाद देखें अब उसने अच्छी रिकवरी दिखाई है। यहाँ पर 1015 और 1000 ये दो लेवल हैं जो हमारे लिए काम करेंगे। तो अगर ये जो मोमेंटम है कंटिन्यू रहा तो इसके ऊपर बाय बनेगा, नहीं सस्टेन कर पाया, हो सकता है कोई कंपनी के फंडामेंटल्स में या अभी इसी टाइम पे मतलब अगस्त के अंदर थोड़ा सा अगर इशू है तो ये वापस से जो सेल चल रहा है उसको कंटिन्यू करेगा, तो उसके नीचे आपका सेल बनेगा एमजीएल के अंदर। उसके बाद हमारे पास में रहेगा that will be ICICI bank. आपसे मैंने कहा था ना कि आईसीआईसीआई बैंक में मुझे थोड़ा सा पॉजिटिव लग रहा है, तो यहाँ पर अगर आप उसको कैंडल वाइज देखेंगे तो ये आपका एक बढ़िया सा कैंडल है, और चार्ट वाइज देखेंगे तो ये जो इसके पास में नाइन सिक्सटी फाइव का नाइन सेवेंटी का जो हमारे पास सपोर्ट था उसके ऊपर जाके उसने क्लोज किया लॉन्ग टर्म, ये वाला जो हमने पहले भी लाइन ड्रॉ किया हुआ है। अब क्या होगा, 974 इसके ऊपर जाते ही हमारा बाय इनिशिएट हो जाएगा और 965 जो ये हमारा लॉन्ग टर्म हमारे लिए आ, जो सपोर्ट बना हुआ है ये हमारे लिए फिर सेल इनिशिएट करेगा। तो दोनों कंडीशन में हमारे लिए बढ़िया मूवमेंट रहेगी आईसीआईसीआई बैंक में। इंट्राडे में दोनों तरफ की मूवमेंट इक्वल आपको गेज करना पड़ता है, आप वन साइड सिर्फ स्विंग में देखते हैं। तो गाइज ये रहेंगे हमारे स्टॉक्स फॉर टुमारो, और जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care guys, have a nice day, bye bye.